नमस्कार, आप देख रहे हैं The Lallantop. Salman Khan ने कुछ समय पहले एक ट्वीट करके ये बताया था सबको कि वो 20 साल बाद संजय लीला भंसाली के साथ फिल्म करने जा रहे हैं। फिल्म का नाम है इंशाअल्लाह। जैसे ये बात सामने आई तो ये भी सामने आया कि उनकी जो ऑपोजिट हीरोइन होगी वो आलिया भट्ट होगी। तो इन दोनों के जो एज डिफरेंस है इसको लेकर लोगों ने ये पता चलते ही ट्रोलिंग चालू कर दी। भाई कई लोगों ने तो इतना समय निकाला कि बचपन की, मतलब आलिया के बचपन की और सलमान खान की जवानी की फ़ोटो निकाली, ट्वीट कर दिया, देखो ये है वो फ़ोटो, इसमें पता नहीं आलिया भट्ट ये वाली है भी कि नहीं है, लेकिन ये ट्वीट करके लिखा कि ये दोनों अब लीड पेयर में नज़र आएंगे और हा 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 हा। चलो ऐसी बातें और भी हुई, ऐसे कमेंट्स और भी हुए। अब इस पे क्या हुआ कि kalank फिल्म आने वाली आलिया भट्ट की, मल्टी स्टार और करण जौहर की फिल्म, जिसकी एक्साइटमेंट काफ़ी सारे लोगों को है, स्पेशली उनके फैंस को। तो जब ये प्रमोशन कर रही हैं तो इसमें एक सवाल इनसे पूछा गया आलिया भट्ट से कि आ, सलमान के ऑपोजिट आपको पेयर किया गया है, तो लोग इस बात से ज़्यादा एक्साइटेड नहीं नज़र आ रहे हैं, क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं कि भाई आपके एज में बहुत डिफरेंस है। तो आलिया ने कहा कि पहली बात तो ये है कि इंशाल्लाह जब से अनाउंस हुई है तो मुझे तो किसी तरीके की आलोचना या क्रिटिसिज्म मिला नहीं है, मैं तो बहुत एक्साइटेड हूँ और ये वाली जो आलोचना जो आप कह रहे हैं कि हो रही है ये भी एक्साइटमेंट का पार्ट ही है। और इस आलोचना से अगर लोग कर रहे हैं तो आ, मुझे आ, संजय लीला भंसाली और सलमान खान को कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है, क्योंकि we all know that Sanjay Leela Bhansali जो हैं वो सबके चहेते हैं, सब उनकी फ़िल्मों को देखकर पसंद करते हैं, तो उनकी विजन को और उनकी प्रोजेक्ट को ये वाला जो है उसको ट्रस्ट करना चाहिए। और हम लोग तो एक्साइटेड हैं, मैं तो बहुत एक्साइटेड हूँ। ऐसा हुआ तो ये है एक तो अनाउंसमेंट ट्वीट आलिया भट्ट का और ये है सलमान खान का, जिसमें उन्होंने बताया हुआ है कि वो 20 साल बाद संजय लीला भंसाली के साथ काम करने वाले हैं। और आलिया भट्ट ने तो लिखा है कि भाई dream with your eyes wide open they say, और मैंने किया। संजय सर एंड सलमान खान के साथ जो ये मैजिकल डुओ है इसको मैं ज्वाइन करने की इंतज़ार नहीं कर सकती, जल्द से जल्द मुझे ज्वाइन करना है। वैसे इन तमाम बातों में हमें कुछ और बातें भी याद आई, हमने सोचा आपको बता देते हैं कि आलिया भट्ट पहली बार ऐसा नहीं हो रहा है कि किसी बड़े उम्र के एक्टर के साथ काम कर रही हैं, वो shahrukh khan के साथ पहले dear zindagi में काम कर चुकी हैं और जिस हिसाब की वो फिल्म थी, थीम था फिल्म का, उसमें उन दोनों की जोड़ी को स्वीकार भी किया गया था और फिल्म को पसंद भी किया गया था। और वैसे ही एक बार अमिताभ बच्चन और तब्बू स्टारर फिल्म चीनी कम भी बनी थी, जिसमें एक 64 इयर्स के शेफ़ को 34 इयर्स की महिला से प्यार हो जाता है, और वो भी बहुत ही प्यारी सी फिल्म थी, आर बाल्की ने डायरेक्ट करी थी और जिन जिन लोगों ने उसको देखा था, उस तरीके की सिनेमा पसंद करते हैं, सबने लाइक भी किया था। तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। देखने वाली ये बात होगी कि सलमान खान और आलिया भट्ट जो साथ आ रहे हैं उस स्टोरी का थीम क्या होगा और किस तरीके से उनको पेयर किया जाएगा। तो of course we should trust the film maker. और इस तरह की खबरें अगर आप और जानना चाहते हैं तो आप लल्लन टॉप से जुड़े रह सकते हैं। हम फेसबुक पर हैं, यूट्यूब पर हैं, ऐप के ज़रिए हैं, तो आप जानते हैं आपको क्या करना है। शुक्रिया।